This is Prakhar ने तो आज हम करने वाले हैं सेवन पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर टू। तो इस क्वेश्चन में हमें गिवन है कि एक ए डी मतलब ये एक ट्राइंगल क्वाड्रिलेटरल है, ठीक है। अब इसमें हमें दे रखा है कि ए डी बी सी के इक्वल है, ये वाली लाइन ये वाली इसकी इक्वल है, ठीक है। और एंगल डी ए बी ये वाला एंगल इस सी बी ए के इक्वल है, मतलब इस वाले ये वाला एंगल इस एंगल की इक्वल दे रखा है। हमें प्रूफ क्या करना है, ट्राइंगल ए बी डी को ट्राइंगल बी ए सी के कॉन्ग्रुएंट बताना है, ठीक है। और हमें बी डी को ए सी के इक्वल करना है, और ए बी डी ये जो एंगल है ए बी डी ये वाला उसे हमें बी ए सी इसके इक्वल बताना है, ठीक है। तो अब हम इसमें प्रूफ में देखते क्या है, तो हमें इसके प्रूफ में लिखना है in triangle A B D and B A C, मतलब इस ट्राइंगल में और इस ट्राइंगल में हमें ए डी इक्वल तो बी सी के दे ही रखा था, गिवन है, ठीक है। और एंगल डी ए बी मतलब angle D A B angle B C B A ये भी हमें गिवन था पहले से, ठीक है, मतलब सी ए बी के इक्वल दे रखा है, ओके। अब इसमें हमें ए बी मतलब ये जो ए बी है ये वाली लाइन मतलब ये वाला आ, दोनों ट्राइंगल्स में लाई करता है। अगर हम देखें तो देखिए ये वाला इसमें भी आ रहा है और इसमें भी आ रहा है, ठीक है। तो ये कॉमन ले लेंगे और इसी तरीके से हम इस पे लिख भी सकते हैं भाई S as rule of congruence triangle A B D is congruent to triangle B A C. अगर हम, हम देखें तो हम इसे जो हमारा दूसरा पॉइंट दूसरा था क्वेश्चन उसमें बी डी को हमें ए सी के इक्वल बताना था, मतलब इस वाली लाइन को हमें इसके इक्वल बताना है, ठीक है। तो अब हम इसमें सी पी सी डी से लिख सकते हैं B D is equal to A C, क्योंकि ये दोनों ही ट्रायंगल में लाई करता है। फिर इसमें हमें तीसरा दिखाना था angle A B D, angle A B D मतलब इस वाले एंगल को इस वाले एंगल को हमें बी ए सी के इक्वल दिखाना है, मतलब बी बी ए सी इस वाले एंगल के, ठीक है। तो हम इसमें भाई अगेन सी पी सी डी से लिख सकते हैं angle A B D is equal to angle B A C, क्योंकि ये दोनों ही ट्रायंगल में लाई करता है। तो यहीं पे क्वेश्चन होता है खत्म। Thank you.